दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ड्राइविंग लाइसेंस और लर्निंग लाइसेंस का जो प्रोसेस है पूरा आधार बेस्ड, आधार ई केवाईसी बेस्ड हो चुका है। मतलब अब आपको अपना लाइसेंस बनाने के लिए ज़्यादा किसी डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती नहीं है और अब आप ऑनलाइन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी केवल आधार कार्ड से। आधार कार्ड ई केवाईसी से अपना लर्निंग लाइसेंस आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं और उसको अप्लाई करने के बाद अपना लर्निंग लाइसेंस का ऑनलाइन टेस्ट देकर अपना लर्निंग लाइसेंस भी ऑनलाइन ही आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका जो सारा प्रोसेस है पूरी तरह से ऑनलाइन है। उसके बाद अपना स्थायी लाइसेंस, अपना परमानेंट लाइसेंस बनाने के लिए भी आप ऑनलाइन आवेदन करके आपको अपने नज़दीकी आरटीओ ऑफिस जाना होता था, जहां पर आपका फिजिकल टेस्ट होता था। और ये टेस्ट देने के लिए आप अपने जिले के आरटीओ के अलावा अन्य जिले के आरटीओ में भी जाकर ये टेस्ट आप दे सकते थे, जिसके बाद आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो आपके पते पर या फिर आरटीओ ऑफिस से आप कलेक्ट कर सकते थे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लाइसेंस को लेकर एक बड़ा बदलाव किया गया है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि अभी तक आप अपने किसी भी आसपास का जो जिला है, जैसे कि आपने गोरखपुर से अप्लाई किया है, आपका जो आधार एड्रेस है वो आपका लखनऊ का है और आप गोरखपुर जाकर अपना जो डीएल का प्रोसेस है आरटीओ जाकर आप उसको कंप्लीट कर सकते थे। लेकिन इस चीज में दोस्तों बड़ा बदलाव किया गया है और इस बदलाव के बारे में गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने ट्वीट करके भी बताया है। तो इससे पहले हम गवर्नमेंट ऑफ यूपी का ट्वीट जाकर देखें। मैं आपको बता दूं कि अगर आप भी अपना लर्निंग लाइसेंस या ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं, सारा प्रोसेस का ऑनलाइन है, जाकर आप वीडियो वॉच कर सकते हैं। दोनों वीडियोस के जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। लर्निंग से लेकर ड्राइविंग तक का कंप्लीट प्रोसेस आपको वहां पर देखने को मिल जाएगा, तो आप क्लिक करके वीडियो वॉच कर सकते हैं। साथ ही साथ उसका जो लिंक है मैंने आई बटन में भी डाल दिया, तो वहां पर भी क्लिक करके आप वो वीडियोस वॉच कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ट्विटर अकाउंट अपना खोला है। यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने ट्वीट करके ये बताया हुआ है, जहां का आधार वहीं बनेगा स्थायी डीएल। मतलब आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस होगा, जिस भी जिले का एड्रेस होगा, आप उसी जिले के आरटीओ ऑफिस जाकर अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है कि ये जो पूरा प्रोसेस था ये पूरी तरह से ऑनलाइन था। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप ऑनलाइन ही इसका एप्लीकेशन करके अपना लर्निंग लाइसेंस डाउनलोड कर सकते हैं और ये प्रोसेस बिल्कुल वैसा ही रहेगा, इसमें किसी तरह कोई बदलाव नहीं किया गया है। अपना लर्निंग लाइसेंस आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं, कहीं से भी उसका टेस्ट दे सकते हैं और कहीं से भी उसका लर्निंग लाइसेंस आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अभी जो बदलाव किया गया है वो बदलाव स्थायी लाइसेंस को लेकर किया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया, आपके आधार कार्ड में जो भी पता रहेगा आप उसी पता में, जैसे कि आपका फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर आपका जो आधार कार्ड है वो गोरखपुर का बना हुआ है, आपका जो उसमें एड्रेस डला हुआ है वो गोरखपुर का डला हुआ है और आप सोच रहे हैं कि आप लखनऊ से अपना डीएल बनवा लेंगे, तो ऐसा नहीं होगा। अगर गोरखपुर का एड्रेस डला हुआ है तो आपको गोरखपुर जाकर ही अपना जो ड्राइविंग लाइसेंस का, परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस का प्रोसेस है वो आपको कंप्लीट कराना होगा।
और इसके अलावा कोई दूसरा आप एड्रेस प्रूफ भी यहाँ पर नहीं लगा सकते हैं। जैसे पहले कि आप किसी अन्य जिले से अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते थे तो आप संस्था का आईडी कार्ड, बीमा रसीद, ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट आप लगा सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस होगा आप वहीं से अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवा पाएंगे। दोस्तों काफी सारे लोगों का ये सवाल भी था, मैंने भी ड्राइविंग लाइसेंस और लर्निंग लाइसेंस में कुछ वीडियोस बनाए हुए हैं जिस पर काफी सारे लोगों ने मुझसे कमेंट करके पूछा भी था कि क्या हम एक जिले से लाइसेंस अपना अप्लाई करके किसी दूसरे जिले के आरटीओ से उसका जो प्रोसेस है आगे का वो कंप्लीट करा सकते हैं। तो ऐसा अब यहाँ पर ये क्लियर कर दिया गया है, अब आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने किया भी है, यहाँ पर देखिए मेंशन किया गया है, अगर एक जून से पहले आपने लर्निंग डीएल बनवाने के लिए अप्लाई किया था तो उनके लिए नियम लागू नहीं होगा, लेकिन एक जून के बाद अब जितने भी एप्लीकेशन यहाँ पर किए जाएंगे वो इसी आधार पर किए जाएंगे। तो अब आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस होगा आप केवल वहीं से अपना जो ड्राइविंग लाइसेंस का प्रोसेस है वो आगे का आप कंप्लीट करा पाएंगे। तो दोस्तों ये था एक बहुत बड़ा बदलाव जो कि गवर्नमेंट ऑफ यूपी के द्वारा ड्राइविंग लाइसेंस को लेकर किया गया है। मुझे लगा कि इस अपडेट के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, तो मुझे इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए। I hope दोस्तों आप इस अपडेट के बारे में आपको सारी चीज समझ में आ गई होंगी और ये बदलाव आपको कुछ खास पसंद नहीं आया होगा। बट अगर वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ।